जय हिंद दोस्तों, welcome to Jharkhand study Adda में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों हमारा टॉपिक चल रहा है jharkhand GK test series. आप में से किसी ने इसके पहले का वीडियो नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में जाए, आपको वहाँ jharkhand GK test series दो हज़ार बाईस के नाम से प्लेलिस्ट मिल जाएगा, आप जाके सारा वीडियो वहाँ जाके देख सकते हैं। ये रहा दोस्तों आप लोगों के सामने पहला प्रश्न, कर्क रेखा झारखंड के किस शहर को बीच में से काटती हुई गुजरती है? जी हाँ दोस्तों, कर्क रेखा झारखंड के किस शहर को बीच में से काटती हुई गुजरती है? आपके सामने option A Palamu, B Ranchi, C Gumla, D Godda. इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन बी। जी हाँ दोस्तों, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी रांची। कर्क रेखा झारखंड के रांची शहर के बीच से होते हुए गुजरती है। अगला प्रश्न, कोडरमा, झुमरी तिलैया तथा मंदार पहाड़ी के आसपास के इलाकों में किस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है? जी हाँ दोस्तों, कोडरमा, झुमरी तिलैया तथा मंदार पहाड़ी के आसपास के इलाकों में किस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है? आपके सामने ऑप्शन ए चिकनी मिट्टी, बी रेतीली मिट्टी, सी अभ्रक युक्त मिट्टी, डी काली मिट्टी। इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन सी अभ्रक युक्त मिट्टी। जी हाँ दोस्तों, कोडरमा, झुमरी तिलैया तथा मंदार पहाड़ी के आसपास अभ्रक युक्त मिट्टी पाई जाती है। दोस्तों प्रश्नों के साथ साथ क्वेश्चन को भी अच्छी तरह से याद करें। अगला प्रश्न, झारखंड के किस शहर में विज्ञान केंद्र बनाया गया है? जी हाँ दोस्तों, झारखंड के किस शहर में विज्ञान केंद्र बनाया गया है? आपके सामने option A Dhanbad, B Bokaro, C Ranchi, D Jamshedpur. इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन सी रांची। जी हाँ दोस्तों, झारखंड के रांची शहर में विज्ञान केंद्र बनाया गया है। अगला प्रश्न, पूर्वी सिंहभूम जिला निम्नलिखित में से किसका हिस्सा है? जी हाँ दोस्तों, पूर्वी सिंहभूम जिला निम्नलिखित में से किसका हिस्सा है? आपके सामने ऑप्शन ए छोटा नागपुर का पठार, बी बिग पठार, सी उत्तरी पठार, डी पूर्वी पठार। इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन ए छोटा नागपुर का पठार। जी हाँ दोस्तों, पूर्वी सिंहभूम जिला छोटा नागपुर पठार का ही हिस्सा है। अगला प्रश्न, सिंदरी में उर्वरक संयंत्र कारखाना की स्थापना कब की गई थी? सिंदरी में उर्वरक संयंत्र कारखाना की स्थापना कब की गई थी? आपके सामने ऑप्शन ए उन्नीस सौ इक्यावन, बी उन्नीस सौ इकतालीस, सी उन्नीस सौ इक्यासी, डी उन्नीस सौ इकहत्तर। इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन ए उन्नीस सौ इक्यावन। जी हाँ दोस्तों, सिंदरी में उर्वरक संयंत्र कारखाना की स्थापना उन्नीस सौ इक्यावन नाइनटीन फिफ्टी वन में किया गया था। अगला प्रश्न, चांडिल जल विद्युत ऊर्जा प्रोजेक्ट किस नदी पर बना है? जी हाँ दोस्तों, चांडिल जल विद्युत ऊर्जा प्रोजेक्ट किस नदी पर बना है? आपके सामने ऑप्शन है स्वर्णरेखा नदी, बी दामोदर नदी, सी गंगा नदी, डी बराकर नदी।
इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन ए स्वर्णरेखा नदी। जी हाँ दोस्तों, चांडिल चांडिल जल विद्युत ऊर्जा प्रोजेक्ट स्वर्णरेखा नदी पर बना है। अगला प्रश्न, पारसनाथ की पहाड़ी किस पठार का हिस्सा है? पारसनाथ की पहाड़ी किस पठार का हिस्सा है? आपके सामने ऑप्शन ए गिरिडीह पठार, बी कोडरमा पठार, सी रांची का पठार, डी नोटा का पठार। इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन ए गिरिडीह का पठार। जी हाँ दोस्तों, पारसनाथ की पहाड़ी गिरिडीह पठार का हिस्सा है। अगला प्रश्न, झारखंड का पहला तांबा कारखाना कहाँ बनाया गया था? जी हाँ दोस्तों, झारखंड का पहला तांबा कारखाना कहाँ बनाया गया था? आपके सामने option A Dhanbad, B Muri, C Ghatshila, D Jamshedpur. इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन सी घाटशिला। जी हाँ दोस्तों, झारखंड का पहला तांबा कारखाना घाटशिला में लगाया गया था। अगला प्रश्न, बिरसा मुंडा क्रांति का दूसरा नाम क्या है? जी हाँ दोस्तों, बिरसा मुंडा क्रांति का दूसरा नाम क्या है? आपके सामने ऑप्शन ए हो आंदोलन, बी हुल आंदोलन, सी उलगुलान आंदोलन, डी चेरो आंदोलन। इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन सी उलगुलान आंदोलन। जी हाँ दोस्तों, बिरसा मुंडा का बिरसा मुंडा क्रांति का दूसरा नाम उलगुलान आंदोलन भी है। अगला प्रश्न, किसके कल्याण के लिए झारखंड के मुख्यमंत्री द्वारा बाल गरीब समृद्धि योजना की घोषणा की गई है? जी हाँ दोस्तों, किसके कल्याण के लिए झारखंड के मुख्यमंत्री द्वारा बाल गरीब समृद्धि योजना की घोषणा की गई है? आपके सामने ऑप्शन ए केवल माताएं, बी केवल नवजात शिशु के लिए, सी माताएं एवं नवजात शिशु दोनों के लिए, या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन सी माताएं एवं नवजात शिशु दोनों के लिए। जी हाँ दोस्तों, झारखंड में मुख्यमंत्री द्वारा बाल गरीब समृद्धि योजना की घोषणा की गई है माताएं एवं नवजात शिशु दोनों के लिए। अगला प्रश्न, योगिनी शक्तिपीठ झारखंड के किस जिला में स्थित है? योगिनी शक्तिपीठ झारखंड के किस जिला में स्थित है? आपके सामने option A Ranchi, B Jamshedpur, C Godda, D Latehar. इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन सी गोड्डा। जी हाँ दोस्तों, योगिनी शक्तिपीठ झारखंड के गोड्डा जिला में स्थित है। दोस्तों प्रश्न को अच्छी तरह से याद करें। अगला प्रश्न, दामोदर नदी की कुल लंबाई कितनी है? दामोदर नदी की कुल लंबाई कितनी है? आपके सामने ऑप्शन ए पाँच सौ किलोमीटर, ऑप्शन बी पाँच सौ बिरानवे किलोमीटर, ऑप्शन सी छह सौ अड़तीस किलोमीटर या ऑप्शन डी छह सौ निन्यानवे किलोमीटर।
इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन बी पाँच सौ तिरानवे kilometre, five five hundred ninety two kilometre. जी हाँ दोस्तों, दामोदर नदी की कुल लंबाई पाँच सौ बानवे किलोमीटर है। अगला प्रश्न, झारखंड की सबसे ठंडी जगह कौन सी है? झारखंड की सबसे ठंडी जगह कौन सी है? आपके सामने option A Dhanbad, B Jamshedpur, C Netarhat या ऑप्शन डी बोकारो। इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन सी नेतरहाट। जी हाँ दोस्तों, झारखंड की सबसे ठंडी जगह है नेतरहाट। नेतरहाट झारखंड की सबसे ठंडी जगह है। अगला प्रश्न, झारखंड में रजरप्पा किस नदी पर स्थित है? झारखंड में रजरप्पा किस नदी पर स्थित है? आपके सामने ऑप्शन ए कारो नदी, बी औरंगा नदी, सी अजय नदी, डी दामोदर और भेड़ा नदी। इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन डी दामोदर और भेड़ा नदी। जी हाँ दोस्तों, झारखंड में रजरप्पा दामोदर और भेड़ा नदी के संगम पर स्थित है। अगला प्रश्न, झारखंड विधानसभा में एंग्लो इंडियन समाज के मनोनीत प्रतिनिधि कौन है? जी हाँ दोस्तों, झारखंड विधानसभा में एंग्लो इंडियन समाज के मनोनीत प्रतिनिधि कौन है? आपके सामने option A George Baker, B Glenn Joseph Goldstein, C Richard Day, D Denzil Smith. इसका राइट आंसर होगा दोस्तों option B Glenn Joseph Goldstein. जी हाँ दोस्तों, वर्तमान में झारखंड विधानसभा में एंग्लो इंडियन समाज के मनोनीत प्रतिनिधि है ग्लेन जोसेफ गोल्डस्टेन। अगला प्रश्न, झारखंड में कौन सा स्थान को भगवान हनुमान का जन्म स्थान भी माना जाता है? जी हाँ दोस्तों, झारखंड में कौन स्थान को भगवान हनुमान का जन्म स्थान भी माना जाता है? आपके सामने option A Alinagar, B Anjangram, C Balrampur, D Fatehpur. इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन बी अंजनग्राम। जी हाँ दोस्तों, झारखंड के अंजनग्राम में माना जाता है कि भगवान हनुमान का जन्म हुआ था। अगला प्रश्न, झारखंड की उत्तरी कोयल नदी कहाँ से शुरू होती है? जी हाँ दोस्तों, झारखंड के उत्तरी कोयल नदी कहाँ से शुरू होती है? आपके सामने ऑप्शन ए रांची के पठार के मध्य भाग से, बी छोटा नागपुर का पठार से, सी देवघर का पठार से या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए रांची के पठार के मध्य भाग से। जी हाँ दोस्तों, झारखंड की उत्तरी कोयल नदी रांची पठार के मध्य भाग से शुरू होती है। अगला प्रश्न, सी एन टी अधिनियम उन्नीस सौ आठ की रूपरेखा किसने तैयार किया था? सी एन टी अधिनियम उन्नीस सौ आठ की रूपरेखा किसने तैयार किया था? आपके सामने option A Rameshwar Rameshwar Lal, B S J Bose, C father Hoffman, D Edward Gale.
इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन सी फादर हॉफमैन। जी हाँ दोस्तों, फादर हॉफमैन ने सी एन टी अधिनियम उन्नीस सौ आठ की रूपरेखा तैयार किया था। अगला प्रश्न, संथाली समुदाय निम्न में से कौन सी चित्रकला का अभ्यास करते हैं? संथाली समुदाय निम्न में से कौन सी चित्रकला का अभ्यास करते हैं? आपके सामने ऑप्शन है बोहरी, बी झूमर, सी जादोपटिया, डी पटिकार। इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन सी जादूपटिया। जी हाँ दोस्तों, संथाली समुदाय के लोग जादूपटिया चित्रकला के अभ्यास करते हैं। अगला प्रश्न, झारखंड राज्य को कितने कृषि मौसम क्षेत्रों में बांटा गया है? झारखंड राज्य को कितने कृषि मौसम क्षेत्रों में बांटा गया है? आपके सामने ऑप्शन ए एक, बी दो, सी तीन, ऑप्शन डी चार। इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन सी तीन। जी हाँ दोस्तों, झारखंड राज्य के कृषि मौसम क्षेत्रों को तीन तीन क्षेत्रों में बांटा गया है। अगला प्रश्न, झारखंड का शाब्दिक अर्थ क्या है? झारखंड का शाब्दिक अर्थ क्या है? आपके सामने ऑप्शन ए सांपों का भूमि, बी जंगलों का भूमि, सी नदियों का भूमि, डी पहाड़ों की भूमि। इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन बी जंगलों की भूमि। जी हाँ दोस्तों, झारखंड का शाब्दिक अर्थ है जंगलों की भूमि। अगला प्रश्न, झारखंड के किस शहर को मैनचेस्टर ऑफ ईस्ट भी कहा जाता है? झारखंड के किस शहर को मैनचेस्टर ऑफ ईस्ट भी कहा जाता है? आपके सामने ऑप्शन है Bokaro, B Ranchi, C Dhanbad, D Hazaribagh. इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन बी रांची। जी हाँ दोस्तों, झारखंड के रांची शहर को मैनचेस्टर ऑफ ईस्ट भी कहा जाता है। अगला प्रश्न, किस देश के सहयोग से रांची में फाउंड्री फोर्ज संयंत्र कारखाना स्थापित किया गया? किस देश के सहयोग से रांची में फाउंड्री फोर्ज संयंत्र कारखाना स्थापित किया गया है? आपके सामने ऑप्शन है Australia, B Britain, C Germany, D Czechoslovakia. इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन डी चेकोस्लोवाकिया। जी हाँ दोस्तों, चेकोस्लोवाकिया देश के सहयोग से रांची में फाउंड्री फोर्ज संयंत्र कारखाना की स्थाप को स्थापित किया गया। अगला प्रश्न, झारखंड बनने के उपरांत उसमें कितने नए जिले जोड़े जा चुके हैं? जी हाँ दोस्तों, झारखंड बनने के उपरांत उसमें कितने नए जिले जोड़े जा चुके हैं? आपके सामने ऑप्शन है चार जिले, बी छः जिले, सी आठ जिले या ऑप्शन डी दस जिले।
इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन बी छह जिले। जी हाँ दोस्तों, झारखंड बनने के उपरांत छह जिले नए बनाए गए हैं और छह जिले शामिल किए गए हैं झारखंड में। अगला प्रश्न, शिखरजी जो गिरिडीह झारखंड में स्थित है किस धर्म का पवित्र तीर्थ स्थल है? जी हाँ दोस्तों, शिखरजी जो गिरिडीह झारखंड में स्थित है किस धर्म का पवित्र तीर्थ स्थल है? आपके सामने ऑप्शन है हिंदू धर्म, बी मुस्लिम धर्म, सी सिख धर्म या ऑप्शन डी जैन धर्म। इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन डी जैन धर्म। जी हाँ दोस्तों, शिखरजी जो गिरिडीह में स्थित है वह जैन धर्म का जैन धर्म का पवित्र तीर्थ स्थल है। I hope कि दोस्तों वीडियो आप लोगों का अच्छा लगा होगा, तो वीडियो को लाइक करें, शेयर कीजिए दोस्तों, और आप जरूर बताइए कि आप पच्चीस में से कितने प्रश्न का सही उत्तर कर पाए हैं। और दोस्तों अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्द चैनल को सब्सक्राइब कर लिया करें, क्योंकि दोस्तों झारखंड स्टेट कोई भी नोटिफिकेशन या वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके।